जैश याराम बंदो आपका स्वागत है आपके अपने चेनल हिंदू रिच्वल्स पर आज हम गोवर्धन पूजा के बारे में जानकारी दे रहे हैं गोवर्धन पूजा कार्तिक शुक्ल पक्ष प्रचपदा के दिन की जाती है आप सभी लोग जानते हैं इसकी दोतिन चाहिए पूजा के लिए ब्रत करना चाहिए और मध्धान के समय में विशेश करके चपन प्रकार का भोग प्रभू को अरपन करना चाहिए इसमें भी मुख्यता है उसी तरह से पूजा किया जाता है अगर आप ब्रिंदावन में हैं उसके आजपास मद्वरा में तो गवर फूल हार चड़ाया जाता है धूख किया जाता आर्ति की जाती है बहुत चपन प्रकार का भोग लगाया जाता biggest अचरण दॉड़ा होगता जो है उसमें मत जोड़िये भोग होता है जो भी आप लगाना चाहिए उसके बाद में फुरा देश शंकृतन करना जब तक भगवान का भोग लगए आच्मन इत्यार करा करके पान तामबूल फ़ल इत्यार चाहा करके दक्षना चाहा करके प्रदक्षना करनी चाहिए और भगवान स्री कृष्ण का ही रूप है तो अपने घर में कनया को असना नित्यार करके अफशे करके तुलसी लरारपन करके उसी तरह से पूजन कर सकते हैं कि हम गोवर्धन की पूजन कर रहे हैं पूजा कर रहे हैं तो निश्चित जो है आपकी भावनाएं भगवान के इंडर की पूजा होती तो भगवान ने ज है निन्स बाबा से बाबा यह मारे जो गई और आवगवान ने उठाया साब लोग ब्रस्ठी वल्लोग होना अपना अपना लाठी लगा करके सब लोग को लगा हमभी कर रहे है और उस दिन कई दिनों तक पूरा सारे गवाल बाल भगवान के छत्रचाया में थे और बाद में ब्रह्मा जी के कहने पर इंडर को अपनी गलती का इसास्वा के छमा मागा और भगवान ने छमा भी कर दिया तो उसका वस्ता कारण यह था कि चलो इसी भाने हमारे पूरे ब्रंदावनवासी से मत्रावासी से सबसे भगवान ने हमें एक साथ में जितने भी प्रेमी भग्त दे एक छत्रचाया में हमें रखा इसलिए भगवान जो है बड़े प्रशन तो उतना नहीं हुए लेकिन हाँ इंद्र को माफ कर दिये और उनको जो है आनभो कराए कि हमें गुरूर नहीं होना चाहिए वही पर एक जो गोवर्जन माराज से उनको सम्मान दिया क्योंकि जिन वनश्पतियों से जिन चीजों से मनुष्य का जीवमात्र का भरन är पोषन होता है cents हमारे लिए पूझए इसलिए कातिक महिना चल रहा है आवला के पूझए की इतसे महिया के पूझए की इसलिए की विधी आ comedh तो चपन प्रकार से कई जादा भी उपार हो गया था दूसरी कथा यह है कि बली के हाँ जब भगवान बंध गये थे लश्मी माता जी गए राखी बंधी तो हाँ बली ने उनको सेवा सतकार किया और फिर दीपा वली के दिन जो है भगवान बली को भी साथ में लेकर के आए सब लोगों ने आर्ती वगेरा उता रहा था अगले दिन स्वयम लश्मी माता ने चपन प्रकार के भोजन और बिबिट प्रकार के भोजन कह सकते हैं के लिए विचार के लेकिन तो कि उस दिन जो है सारे नगर वास्टी बैकुंट वास्टी ने लाकर के समर्पिट किया फिर भईया दूज के दिन लश्मी माता स्वयम भोजन बना करके बली को गहन कराई थी तो यह भी कथाएं आती है और भी कई सारी कथाएं आती है पर सब पुरा संतुलित है हमारी प्रित्वी और देखा जातों सिया राम में सब जग जानी चाहे ब्रिक्ष है चाहे कोई चीटी है चाहे धूल मिट्टी है सब में भगवान का ही वास है जहां राम नहीं है वो मरा हुआ है तो बंधों इसलिए यता संभव गोवर्धन की पूजा कीजिए लेकिन अच्छी बात पूरे प्रकृति का सब्सक्राइब कीजिए और यहीं हमारी सची पूजा होगी जोहर दिश्टी से हमारे लिए कल्यान कारी होगी जैस याराम बंदों फिर मिलेंगे आपको एक नए संबाद के साथ में